अब आगे देखते हैं जिसमें दो अलग-अलग रैखिक चर वाले पद अनुपात के रूप में होंगे और इस प्रकार की असमिका को हमको हल करना है। A x plus b upon c x plus d is greater than k या a x plus b upon c x plus d is greater than और इक्वल टू के या a x plus b upon c x plus d is less than k या फिर a x plus b upon c x plus d is less than और इक्वल टू के। इस प्रकार के असमिकाओं को हल करने की विधि। तो इसमें पहला पद यह होगा कि हम असमिका को लिखें। दूसरा पद होगा कि सभी पदों को लेफ्ट हैंड साइड पर पक्षांतर कर लें। तीसरा पद होगा कि पद दो में जो हमें प्राप्त हुआ था उसे सरल करके p x plus q upon r x plus s is greater than zero या फिर p x plus q upon r x plus s is greater than और इक्वल टू जीरो या p x plus q upon r x plus s is less than zero या फिर p x plus q upon r x plus s less than और इक्वल टू जीरो के रूप में रूपांतरित कीजिए। फिर चौथे पद में अंश व हर में x के गुणांक को धनात्मक बनाएंगे यदि वे ऋणात्मक हैं तो। फिर पांचवें पद में हम करेंगे कि अंश व हर को अलग-अलग शून्य के बराबर मानकर उसे हल करेंगे और इससे हमें x के मान प्राप्त होंगे। इन मानों को क्रांतिक बिंदु या क्रिटिकल पॉइंट्स कहते हैं। पद छह में, पद पांच में प्राप्त इन बिंदुओं को यदि हम संख्या रेखा पर प्रदर्शित करें तो यह बिंदुएं संख्या रेखा को तीन भाग में विभाजित करता है। पद सात, इस विभाजन से प्राप्त तीसरा अंतिम भाग, राइट मोस्ट में जो भाग है, यह धनात्मक मान देगा और फिर राइट से यदि लेफ्ट की ओर चलें तो फिर ऋणात्मक मान और फिर से हमें धनात्मक मान प्राप्त होगा। पद आठ, पद चार में प्राप्त व्यंजक या असमिका को ध्यान में रखकर अभिष्ट क्षेत्र को चुने जो अंतराल के रूप में प्राप्त होगा और यही असमिका का हल है। तो आगे इसी एल्गोरिदम को उपयोग करके हम असमिकाओं को हल करेंगे। आइए देखते हैं इससे संबंधित प्रश्न।
तो अगली असमिका है x minus three upon x minus five is greater than zero, इसे हमें हल करना है। तो x minus three upon x minus five is greater than zero, इसको अंश और हर को अलग-अलग शून्य के बराबर तुलना करने पर हमें मिलेगा x equal to three और x equal to five. इन दोनों मानों को रखने पर यह जो है अपरिभाषित हो जाएगा। तो अतः x equal to three और x equal to five यह हमें क्रांतिक बिंदु मिले। X minus three equal to zero करेंगे तो x equal to three मिल जाएगा और x minus five equal to zero put करेंगे तो आपको x equal to five मिल जाएगा। और यह जो है, यदि इसे संख्या रेखा पर प्रदर्शित करें तो मान लेते हैं कि ये माइनस इन्फिनिटी है और ये प्लस इन्फिनिटी है, ये थ्री है और ये फाइव है। तो ये जो क्रांतिक बिंदु है संख्या रेखा को तीन भागों में बांट रहा है। तो ये जो फाइव के आगे वाला जो पॉइंट दिख रहा है, ये वाला जो भाग होगा यह धनात्मक होगा, तीन और पाँच के बीच में जो भाग है यह ऋणात्मक होगा और पुनः इस ओर जो प्राप्त हमें हो रहा है यह मान धनात्मक होगा। और आप देख पा रहे हैं कि यह जो अनुपात हमें दिया गया है इसमें धनात्मक मान पूछा गया है। तो धनात्मक मान, धनात्मक मान आपको क्षेत्र एक और मान लेते हैं कि ये क्षेत्र दो है और ये क्षेत्र तीन है, तो पहले और तीसरे में दिखाई दे रहा है। अतः अभीष्ट हल, जो हल हमें चाहिए है, इसे हम लिखेंगे x belongs to open interval minus infinity. चूंकि यहाँ पर और इक्वल टू का साइन नहीं लगा है, इस वजह से दोनों तरफ ओपन इंटरवल बनेगा। तो ये माइनस इन्फिनिटी से थ्री और यूनियन फाइव से प्लस इन्फिनिटी, यह दिए गए असमिका का हल है। अगला असमिका जो हमें सरल करना है four x plus three upon two x minus five is less than six. इसे हल करते हैं। Four x plus three upon two x minus five is less than six. संख्या को पहले लेफ्ट साइड पर ले आते हैं और सरल करते हैं। Four x plus three upon two x minus five minus six is less than zero. सरल करेंगे तो जो लघुत्तम समापवर्त या एलसीएम होगा ये टू एक्स माइनस फाइव होगा और आपको मिल जाएगा अंश में x four x plus three minus twelve x plus thirty is less than zero. आगे जब सरल करेंगे तो आपको मिल जाएगा minus eight x plus thirty three upon two x minus five is less than zero. तो इस प्रकार के असमिका को हल करने के लिए हमने जब विधि पढ़ी थी तो हमने कहा था कि x अंश और हर दोनों में x का जो गुणांक है उसे हमें पहले धनात्मक बनाना होगा। तो ऋण चिन्ह से जब आप इसको गुणा करेंगे तो असमिका परिवर्तित हो जाएगी। तो ये eight x minus thirty three upon two x minus five यह ग्रेटर देन ज़ीरो में परिवर्तित हो जाएगा। अब ग्रेटर देन ज़ीरो का मतलब है यह जो पूरा मान है यह हमें धनात्मक मान मिलना चाहिए। तो अंश और हर को अलग-अलग आप शून्य से के बराबर हल करेंगे तो माना कि eight x minus thirty three equal to zero सरल करने पर आपको मिल जाएगा x equal to thirty three upon eight और two x minus five equal to zero जब आप करेंगे तो आपको मिल जाएगा x equal to five upon two. तो ये जो दोनों बिंदु है यह क्रांतिक बिंदु है जो कि संख्या रेखा को दो, जो कि संख्या रेखा को तीन भागों में विभक्त करती है। तो मान लेते हैं कि ये संख्या रेखा है और ये मान लेते हैं कि ये फाइव बाई टू है और ये मान लेते हैं कि ये थर्टी थ्री बाई एट है। ये माइनस इन्फिनिटी और ये प्लस इन्फिनिटी। Thirty three upon eight के राइट साइड पर जब आप जाएंगे तो यह मान आपको धनात्मक मिलेगा और इन दोनों बिंदुओं के बीच का जो भाग है यह ऋणात्मक मान देगा उस असमिका को, और यह जो तीसरा भाग बच रहा है यह धनात्मक मान देगा। और हमें, हमें जो ज्ञात करना है वह कि असमिका को धनात्मक मान देने वाला x का मान। तो यहाँ पर तीन भाग हैं और हमें हल लिखना है। तो जो अभिष्ट हल होगा इसे आप लिखेंगे माइनस इन्फिनिटी से फाइव बाई टू का इंटरवल और यूनियन थर्टी थ्री अपॉन एट से इन्फिनिटी का इंटरवल। इन दोनों अंतरालों का जो संघ है या यूनियन है इस दिए गए असमिका का हल है। अब हम देखेंगे जहां पर असमिका निकायों को हमें हल करने कहा जाएगा। इसमें पहला प्रश्न है two x plus six is greater than or equal to zero और four x minus seven is less than zero. तो पहला असमिका है two x plus six is greater than or equal to zero, मान लेते हैं पहली असमिका, और दूसरा four x minus seven is less than zero is less than zero, ये दूसरा असमिका। तो यदि एक को हम हल करें तो two x is greater than or equal to minus six और आगे x is greater than or equal to minus six upon two solve करने पर आपको मिलेगा x is greater than or equal to minus three.
अर्थात x का वह सभी मान जो ऋण तीन के बराबर या उससे बड़ा है। तो इसे जब आप सरल करेंगे तो आप लिख सकते हैं x equal to, चूंकि यहाँ पर greater than or equal to लिखा, चूंकि यहाँ पर greater than or equal to का साइन लगा हुआ है, अतः x belongs to होगा क्लोज्ड इंटरवल माइनस थ्री और राइट में जो ओपन इंटरवल होगा ये प्लस इन्फिनिटी होगा। और यदि हम दो को हल करें तो four x is less than seven मिलेगा और आगे सरल करने पर आपको मिलेगा x is less than seven upon four. तो x का वह सभी मान जो सेवन बाई फोर से छोटा है, तो इसका यदि आपको हल लिखने कहा जाए तो आप लिखेंगे x belongs to minus infinity to seven by four. तो यदि इन दोनों को हम संख्या रेखा पर प्रदर्शित करें तो वो कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। और आप देख पा रहे हैं कि इन दोनों का जो उभयनिष्ठ है इसे हम लिख सकते हैं अभीष्ट हल, ये माइनस इन्फिनिटी से सेवन बाई फोर और ये semi open interval minus three से इन्फिनिटी, इन दोनों के बीच का भाग है। तो माइनस थ्री और फिर प्लस सेवन बाई फोर आएगा, ये आपको मिलेगा semi closed interval minus three और राइट में यह ओपन होगा सेवन बाई फोर। तो इस तरीके से इसका जो हल समुच्चय है यह है सेमी ओपन इंटरवल लेफ्ट में क्लोज है और राइट में ओपन है, इस तरीके से। अगला असमिका है two x plus nine is greater than five minus three x और दूसरी असमिका five x minus seven is less than or equal to three x plus eleven. तो इसे हल करने के लिए पहले हमें दोनों असमिका को हल करना होगा। तो पहले हम इसे सरल कर लेते हैं। तो two x plus three x greater than five minus nine, solve करने पर आपको मिल जाएगा five x is greater than minus four और आगे सॉल्व करने पर आपको मिलेगा x is greater than minus five by four. तो x का वह सभी मान जो ऋण चार बटे पाँच से बड़ा है, अर्थात x का मान आपको मिल जाएगा ऋण चार बटे पाँच, ये ओपन इंटरवल है और ये प्लस इन्फिनिटी के बीच में। इसी प्रकार मान लेते हैं कि ये एक है और दूसरी असमिका आपको दी गई है, ये है five x minus seven is less than or equal to three x plus eleven. इसे यदि आप सरल करें तो five x minus three x और ये less than or equal to eleven plus seven. Solve करने पर आपको मिलेगा two x is less than or equal to eighteen और आगे सॉल्व करने पर आपको मिलेगा x is less than or equal to eighteen by two मिल जाएगा आपको नाइन। तो वह सभी मान जो नौ के बराबर या उससे बड़ा है, या तो इस असमिका का हल होगा x is less than or equal to nine, अर्थात x के वह सभी मान जो नौ के बराबर या नौ से छोटा है, तो आपको मिल जाएगा x belongs to minus infinity और क्लोज साइड में रहेगा नाइन। तो ये जो एक और दो ये दोनों अंतराल हैं, इसे हम संख्या रेखा पर प्रदर्शित करें तो आप देख पा रहे हैं कि इन दोनों का जो उभयनिष्ठ है ये minus four by five open side और क्लोज साइड नाइन, इसके बीच का भाग है। तो इसका जो हल होगा या हल समुच्चय होगा, इसे आप लिखेंगे x belongs to minus four by five और नाइन। अगला प्रश्न है x plus x by two plus x by three is less than eleven. इसे हमें सरल करना है। X plus x by two plus x by three is less than eleven. इसे सरल करने के लिए आपको लेफ्ट हैंड साइड में जो संख्याएं दी गई है इसका लघुत्तम समापवर्त निकालना पड़ेगा। तीन और दो का लघुत्तम समापवर्त आ जाएगा छः, और सरल करने पर आपको जो संख्याएं मिलेंगी वो कुछ इस तरीके से होंगी। आगे सरल करने पर आपको मिल जाएगा eleven x upon six is less than eleven, दोनों तरफ इलेवन है, सॉल्व करने पर आपको मिल जाएगा x by six is less than one, या फिर आगे सरल करें तो मिलेगा x is less than six. X का वह सभी मान जो छः से छोटा है इसका हल होगा। तो इस तरीके से आप लिख सकते हैं x belongs to minus infinity to six open interval, और यही इस दिए गए असमिका का हल है।
कुछ महत्वपूर्ण परिणाम हैं जिसका कि उपयोग हम असमिकाओं को हल करने के लिए करेंगे। तो इसमें पहला प्रमेय है, यदि a एक धनात्मक वास्तविक संख्या है तब पहला mod of x is less than a implies and implied by minus a is less than x is less than a, अर्थात x belongs to minus a a।
यदि मॉड a का मान a से छोटा है तो इसका मतलब यह है कि x का जो मान होगा यह ओपन इंटरवल माइनस ए और a के बीच में होगा। इसी प्रकार दूसरा नियम, mod of x is less than or equal to a is implies and implied by minus a is less than or equal to x is less than or equal to a। अर्थात x का जो मान होगा ये क्लोज्ड इंटरवल माइनस ए से प्लस ए के बीच में होगा। इसे हम रेखा चित्र इस प्रकार से दर्शा सकते हैं। प्रमेय दूसरा, यदि एक धनात्मक वास्तविक संख्या a है तब mod of x is greater than a हो तो implies and implied by x is less than minus a या फिर x is greater than a ये हमें मिलेगा। संख्या रेखा में यदि इसे प्रदर्शित करें तो कुछ इस तरीके से दर्शाएंगे। इसमें अगला नियम, mod x is greater than or equal to a हो तो implies and implied by x is less than or equal to minus a या फिर x is greater than or equal to a मिलेगा। इसे यदि हम रेखा चित्र में प्रदर्शित करें तो वह कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। प्रमेय तीसरा, यदि r एक धनात्मक वास्तविक संख्या तथा a और b स्थिर वास्तविक संख्या है तब पहला नियम, mod of x minus a is less than r, इससे हमें मिलेगा a minus r is less than x is less than a plus r और राइट से आपको लेफ्ट मिल जाएगा। अर्थात x belongs to open interval a minus r a plus r। दूसरा नियम, mod of x minus a is less than or equal to r implies and implied by a minus r is less than or equal to x is less than or equal to a plus r। अर्थात x जो है यह closed interval a minus r और a plus r में शामिल होगा। इसमें तीसरा नियम, mod of x minus a is greater than r हो तो implies and implied by x is less than a minus r और x is greater than a plus r। और चौथा नियम, the mod of x minus a is greater than r then implies and implied by x is less than or equal to a minus r और x is greater than or equal to a plus r। प्रमेय चार, यदि a और b धनात्मक वास्तविक संख्याएं हैं तब पहला नियम, A is less than mod x is less than b implies and implied by x belongs to open interval minus b minus a union open interval ab. दूसरा, a is less than or equal to mod x is less than or equal to b implies and implied by x belongs to closed interval minus b minus a union closed interval ab. इसमें तीसरा, a is less than or equal to mod x minus c is less than or equal to b implies and implied by x belongs to closed interval minus b plus c minus a plus c union closed interval a plus c b plus c. इसमें चौथा, a is less than mod of x minus c is less than b implies and implied by x belongs to open interval minus b plus c minus a plus c union open interval a plus c b plus c. अब इन प्रमेय का उपयोग करके हम प्रश्नों को हल करेंगे।
अगला असमी का दिया गया है mod of four x minus three is less than twenty seven, इसे हमें सरल करना है। तो इसे सरल करने के पहले हमने कुछ प्रमेय पढ़े थे, उसका हम उपयोग करेंगे। वह कुछ इस प्रकार है। Mod of x minus a is less than r हो तो आपको यह मिलता है कि x a minus r is less than x is less than a plus r. इसका उपयोग हम करेंगे तो mod of four x minus three is less than twenty seven, इसे आप लिख सकते हैं थ्री माइनस ट्वेंटी सेवन। देखिए ए माइनस are और ए के स्थान पर है यहाँ पर तीन और आर के स्थान पर है सत्ताईस, तो ये तीन ऋण सत्ताईस less than or equal to x और एक्स के स्थान पर यहाँ पर है चार एक्स, फिर less than a plus r, तो ये तीन धन सत्ताईस। आगे सरल करने पर आपको मिल जाएगा ऋण चौबीस is less than four x is less than तीस। और आगे सरल करेंगे तो x का जो गुणांक है उसे हम एक करेंगे तो चार से भाग दे देते हैं तो आपको कुछ इस तरीके से मिल जाएगा। और आगे सरल करें तो आपको मिल जाएगा minus six is less than x is less than fifteen upon two.
तो x का जो मान है यह ऋण छः से बड़ा है और पंद्रह बटे दो से छोटा है। तो हल जो हमें चाहिए, अतः अभीष्ट हल हम लिखेंगे x belongs to minus six and fifteen by two, और यही इसका उत्तर है। अगला प्रश्न है कि mod of five x minus six is greater than or equal to eight, इसे हमें सरल करना है। तो इसके पहले भी हमने कुछ प्रमेय पढ़े थे जहां पर यह स्थिति आई थी और वह कुछ इस प्रकार है, mod of x minus a is greater than or equal to जब सिक्स था तब यह हमें मिला था कि x is less than or equal to a minus r और x is greater than or equal to a plus r। तो इसका उपयोग हम करेंगे और जो हमारा प्रश्न है ये दिया है mod of five x minus six is greater than or equal to eight. X, x के स्थान पर यहाँ पर है फाइव एक्स और less than or equal to a और ए के स्थान पर है सिक्स माइनस are और आर के स्थान पर है eight. Five x is less than or equal to six minus eight एवं five x is greater than or equal to a plus r, तो ये एट प्लस सिक्स। आगे सॉल्व करेंगे तो आपको मिल जाएगा five x is less than or equal to minus two और five x is greater than or equal to fourteen. आगे सरल करने पर आपको मिलेगा x is less than or equal to minus two by five और x is greater than or equal to fourteen by five. तो इसे संख्या रेखा पर प्रदर्शित करें तो आप यह देख पा रहे हैं कि यहाँ पर जो x का मान है यह ऋण दो बटे पाँच से छोटा और उसके बराबर है, अर्थात minus infinity to minus two by five पहला असमिका का हल मिलेगा। और दूसरे असमिका में आप देख पा रहे हैं कि x का मान चौदह बटे पाँच के बराबर या उससे बड़ा है, तो वो आपको मिलेगा सेमी क्लोज्ड इंटरवल, लेफ्ट में क्लोज रहेगा फोर्टीन बाई फाइव और इन्फिनिटी। तो इस तरीके से आप इसका हल लिख सकते हैं, x belongs to minus infinity minus two by five, ये क्लोज इंटरवल, और फिर यूनियन फोर्टीन बाई फाइव लेफ्ट में क्लोज है और राइट में ओपन है। यह इसका हल है। अगला प्रश्न है one is less than or equal to x minus two is less than or equal to three. तो इसे सरल करने के पहले हमें कुछ प्रमेय की आवश्यकता होगी, अ, उस वह कुछ इस प्रकार है।
A is less than or equal to mod of x minus c is less than or equal to b होता है, तब हमें मिलता है कि x belongs to close interval minus b plus c और ये माइनस ए प्लस सी के बीच में, और फिर यूनियन a plus सी और b plus सी, ये भी क्लोज इंटरवल होता है। तो इसका उपयोग करके हम लिख सकते हैं कि minus one less than or equal to x minus two is less than or equal to three. तो इसे आप सरल करेंगे तो मिलेगा x belongs to closed interval minus three plus two और ये माइनस वन प्लस टू, और फिर यूनियन वन प्लस टू और ये थ्री प्लस टू। आगे सॉल्व करने पर मिलेगा x belongs to minus one one और union closed interval three five. अतः इस असमिका का हल समुच्चय यह है minus one to one union close interval three five. अगली असमिका दी गई है mod of x minus one upon mod of x minus two is greater than or equal to zero, x belongs to R और x not equal to plus minus two. तो इसे हल करते हैं x minus mod of x minus one upon mod of x minus two, ये greater than or equal to zero है। तो इसे हम y minus one upon y minus two is greater than or equal to zero लिख सकते हैं, जहां पर y equal to mod x है। चूंकि यह जो अनुपात दिखाई दे रहा है यह धनात्मक है या शून्य के बराबर है, तो इस प्रकार चूंकि मॉड x का मान धनात्मक आपको मिल जाएगा, y हमने कंसीडर किया है, तो इस वजह से y minus one इसे आप लिख सकते हैं y is less than or equal to one और y is greater than two. आगे जब आप इसे सरल करें तो y के स्थान पर आप मॉड x लिखेंगे और यहाँ पर भी y के स्थान पर आप मॉड x लिखेंगे। Mod x is less than or equal to one आप लिख सकते हैं minus one is less than or equal to x is less than or equal to one और x is less than minus two और x is greater than two. Solve करेंगे तो आप इसे लिख सकते हैं x belongs to close interval minus one one और x belongs to, इस स्थिति में आप लिखेंगे minus infinity to minus two और यूनियन टू इन्फिनिटी। दोनों इस और इस अंतराल का यदि आप यूनियन लें तो आपको मिल जाएगा x belongs to minus one one, ये एक इंटरवल है, दूसरा माइनस इन्फिनिटी टू टू है और तीसरा टू टू इन्फिनिटी है, और यही इस दिए गए असामिका का हल है।